नमस्कार दोस्तों, वेल्थ फर्स्ट के इस पावर पैक वीडियो में आपका स्वागत है। आज भाई रिलायंस ने अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स अनाउंस किए और साथ में अनाउंस किया 30 सालों के बाद कि वो Rights Issue करने जा रहे हैं। अब इस वीडियो में आपको क्या-क्या पता चलेगा? इस वीडियो में आपको पता चलेगा पहली चीज़ भाई Rights Issue होता क्या, what is rights issue, now why rights issue, भाई किया क्यों जाता है, इसके बेनिफिट क्या हैं और इसके लॉसेस क्या हैं, भाई आपको अप्लाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि भाई इसको अप्लाई कैसे करें, how to apply. Power pack video है, वीडियो को देखेंगे ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन मिलेगी, जैसा कि आपको you know YouTube में सबसे पहले और सबसे सटीक इंफॉर्मेशन मिलती है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ सिंप्लिसिटी, भाई मैं जिस चीज़ पे फोकस करता हूँ कम समय में ज़्यादा चीज़ बताने की और सिंप्लिसिटी को फोकस रखते हुए। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहें, लेकिन अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हम बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिस कर रहे हैं। इमीडिएटली बेल आइकन को प्रेस करें, सब्सक्राइब करें और कुछ एक्स्ट्रा सीखना चाहते हैं तो भाई मेंबर बन सकते हैं ज्वाइन बटन को क्लिक करके। अदरवाइज कम से कम चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको इंपॉर्टेंट अपडेट मिलेंगी। वीडियो ज़बरदस्त पड़े हैं, प्लेलिस्ट पढ़िए, जाके देखिए, एजुकेट करिए, सब free of cost. Without wasting any time will begin. तो भाई सबसे पहले हम लोग एक चीज़ पे फोकस करते हैं कि रिलायंस का आज का प्राइस क्लोज क्या हुआ है, 1464, 1464, 1464 पे ये प्राइस क्लोज हुआ है आज का। अब हम लोग बात करते हैं कि भाई रिलायंस के 1464 के प्राइस पे क्या आज डिसीजन लिया गया है रिलायंस की आ, मीटिंग में। भाई आज उनके एनुअल रिजल्ट भी आए थे, तो उन्होंने क्या Rights Issue किए हैं, क्या प्राइसेस दिए हैं, सब कुछ जानते हैं। पहले तो बस जान लेते हैं भाई क्या न्यूज़ चल रही है। न्यूज़ ये चल रही है कि Reliance Industries will raise over 53,000 crore from its shareholders via right issue. भाई अपने शेयर होल्डर्स के द्वारा राइट Rights Issue करके तिरपन हजार करोड़ रुपए रेज करने। क्यों रेज कर रहे हैं? क्योंकि उनके ऊपर बहुत ज़्यादा डेट है, तो डेट को कम करने के लिए उनको Rights Issue करके पैसा रेज करेंगे ताकि उनके डेट को कम किया जा सके। और क्या तरीके अपना रहे हैं, उन्होंने फेसबुक के साथ डील करी है, ये तो आपको मालूम ही है। सऊदी अरामको के साथ बात चल रही है, ये भी आपको मालूम है। उनका जो टावर का एसेट बिजनेस है वो भी सेल हो रहा है, वो भी चल रहा है, और आपको सारी चीज़ें ऑलरेडी पता हैं। अब Rights Issue में होता क्या है? Rights Issue में क्या होता है, बोर्ड अप्रूव करता है कि कितने शेयर पे कितने राइट्स मिलेंगे। अब राइट्स क्या चीज़ होती है? राइट्स कुछ नहीं होता बल्कि एक शेयर होता है। राइट्स कोई बहुत बड़ा कोई राइट नहीं है, आपको रिलायंस इंडस्ट्री में कोई बहुत बड़ा राइट नहीं मिल गया। राइट मिलना मतलब एक शेयर होता है। अब राइट तो मिलता ही मिलता है, ऑफ कोर्स राइट्स का मतलब ही यही है, लेकिन शेयर होता है ये एक। अब इस बोर्ड ने क्या अनाउंस किया कि board approve the issuance of equity shares of 10 rupees each to the company on rights basis to eligible Shareholders as on record date of an issue size of 53,125 crore. तो मतलब क्या हुआ इसका? इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास राइट है, आपके पास ये राइट है कि आप अगर उस कंपनी के शेयर होल्डर हो तो आप उस Rights Issue में पार्टिसिपेट कर सकते हो। अगर ये क्योंकि Rights Issue किसको इशू होता है? सिर्फ जो कंपनी का शेयर होल्डर है। अभी क्या है, अगर आप आईपीओ में अप्लाई करते हो तो क्या होता है, कोई भी आदमी अप्लाई कर सकता है, जनरल पब्लिक के लिए होता है, लेकिन Rights Issue हमेशा शेयर होल्डर के लिए ही होता है। अब ये चीज़ आपको क्लियर हो गई है। और ये इतनी बड़ी कंपनी है रिलायंस, उसके बाद इतनी पुरानी कंपनी है कि ऑफ कोर्स अगर वो Rights Issue लाएगी तो फिर इंडिया का सबसे बड़ा तो होना ही होना है, इसी कारण इसको सबसे बड़ा इशू कहा गया है। अब राइट्स का प्राइस क्या रखा गया है? अगर राइट्स को, अगर राइट्स को जो इस समय प्राइस चल रहा है 1464 पे, अगर आप इस प्राइस पे रखोगे तो कोई खरीदेगा क्या? कोई नहीं खरीदेगा। क्यों? क्योंकि आदमी कहेगा भैया मार्केट से नहीं उठा लेंगे, हम मार्केट से उठा लेंगे, आपका राइट्स क्यों इशू लेंगे, आपका, आपको पैसे क्यों देंगे हम? तो उसको डिस्काउंट पे इशू किया जाता है। कितने डिस्काउंट पे? अब उन्होंने 14% के डिस्काउंट पे इशू किया है, मतलब 1464 का प्राइस था, फिर 1257 के प्राइस पे, that is दो सौ दस रुपये, अ, के डिस्काउंट पे 1457 के प्राइस पे आपको ये राइट्स का इशू का स्टॉक मिलेगा। अब इसमें ये नहीं होता मनमर्जी कि मैं जितने चाहूँ उतने ले सकता हूँ, जितने भी आपके पास शेयर्स हैं डीमैट अकाउंट में ऑन Record Date, भाई Record Date पे जितने भी शेयर हैं आपके पास उसके हिसाब से एक रेशियो होता है। For example shareholder can subscribe to one equity share for every 15 equity shares held by eligible shareholder. मतलब क्या हुआ इसका, अगर आपके पास 15 शेयर हैं तो आपको कितना मिलेगा? एक शेयर मिलेगा। 150 शेयर हैं तो कितने मिलेंगे? 10 शेयर मिलेंगे Rights Issue के। ये चीज क्लियर हो गई, कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गया ना? भना भन चल रहा है कि नहीं चल रहा है, समझ में आ रहा है तो लिखो yes sir, yes sir, I am understanding, okay, सारी चीजें समझ में आ जाएँगी। अब ये इसमें सिर्फ, अ, नॉर्मल शेयर होल्डर ही नहीं पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है जिसके पास रिलायंस के शेयर हैं। वो प्रमोटर भी हो सकते हैं और रिटेल इन्वेस्टर भी हो सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर ही को मिलेगा, ये प्र-, प्रमोटर्स को भी मिलता है। और आपके पास Record Date पे ये स्टॉक्स आपके पास रिलायंस के होने चाहिए, तभी आपको राइट्स मिल पाएगा। तो उनके प्रमोटर ने क्या बोला है? प्रमोटर ने बोला है कि हम that they will subscribe to the full extent of their aggregate rights entitlement, मतलब जितने उनके पास शेयर हैं वो सारा का सारा शेयर का राइट्स अप्लाई करेंगे और उस प्राइस पे खरीदेंगे, that is बारह सौ सत्तावन, ट्वेल्व फिफ्टी सेवन के प्राइस पे खरीदेंगे, ताकि कंपनी पूरी तरीके से फंड को रेज कर सके। अगर भाई सभी लोग खरीदेंगे नहीं तो क्या होगा? क्या होगा? यही होगा कि भाई फंड रेज नहीं हो पाएगा और रिलायंस को नुकसान हो जाएगा। तो उन्होंने ये अपना एक तरह से फेथ दिखाया है प्रमोटर ने और प्रमोटर ग्रुप्स ने कि हम खरीदेंगे और पूरी तरीके से खरीदेंगे ताकि रिटेल निवेशकों को, आपको, मुझे और सभी लोगों को ये कॉन्फिडेंस आए कि भाई ये जो प्राइस है, ये प्राइस पे सब लोग खरीदेंगे, अच्छा है, इसीलिए उन्होंने ये कॉन्फिडेंस जगाया है। अब ये रिलायंस क्यों कर रही है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि भाई रिलायंस इसलिए कर रही है क्योंकि उसको बाय मार्च 2021 डेट फ्री होना है। डेट फ्री होना है, डेट फ्री होने के लिए मैंने आपको बता दिया तिरालीस हज़ार छः सौ crore, forty three thousand six hundred crore की डील उसने फेसबुक के साथ ऑलरेडी कर दी है ताकि वो डेट फ्री हो जाए और कंपनी का अच्छा परफॉर्मेंस फ्यूचर में बना रहे। तो ये सारी चीज़ें समझ में आ गई। आप क्विक रिकैप कर लेते हैं। Rights issue क्या होता है? Rights issue होता है क्या? By which a company raises additional capital, additional capital को रेज करती है, पब्लिक में नहीं जाती है, सिर्फ शेयर होल्डर्स के थ्रू पैसे को रेज करती है। How? By raising, by subscribing to new issued share. तो जो राइट्स होते हैं वो नए शेयर ही होते हैं और कोई भी, कोई नया, कोई बहुत बड़ा बम या कोई बहुत बड़ा वो नहीं है जो एकदम से आपको मिल जाएगा, एक बहुत ब्रह्मास्त्र मिल जाएगा। They are just shares. Just आपके पास, आप शेयर होल्डर हो तो आपके पास राइट है कि आपको वो शेयर मिल सकता है जो कंपनी ने अनाउंस किया है। तो ये चीज़ आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो चुकी है। और मैंने आपको ये भी बता दिया कि क्या रेशियो होता है रिलायंस का, मैंने आपको बता दिया फिफ्टीन इज टू वन के रेशियो में मिल रहा है और डिस्काउंट प्राइस में क्यों मिलता है, ताकि आपको, आप उस शेयर को ले सको, अदरवाइज आप मार्केट से नहीं उठा लोगे। अब भाई why company issues right, वो मैंने ऑलरेडी बता दिया है क्योंकि उसको डेट कम, कम या तो कभी कभी डेट कम करने होते हैं, या तो फिर एक्सपेंशन का प्लान होता है, या फिर कोई बहुत बड़ा टेक ओवर करना है किसी कंपनी को, उसके लिए पैसा चाहिए। तो जब बहुत बड़ा एक्सपेंशन होता है, कंपनी को डेट होता है, कॉरपोरेशन की रिक्वायरमेंट होती है, तो इस प्रकार का एक Rights Issue लाया जाता है। और एक इसमें ज़बरदस्त बेनिफिट होता है, मालूम है क्या? उसका बेनिफिट ये होता है कि डेट टू इक्विटी रेशियो कम हो जाता है कंपनी का। क्यों? क्योंकि भाई उसके पास जो पैसा रेज होता है वो डेट को कम करने के लिए काम में आता है, इसलिए डेट टू इक्विटी रेशियो कम हो जाता है। ये एक एडिशनल बेनिफिट है Rights Issue का। तो बेसिकली Rights Issue जो किया जाता है वो कंपनी के फेवर में ही होता है। तो ये चीज़ आप अपने हमेशा ध्यान रखिए। अब ये सब तो बात हो गई भाई कंपनी के बारे में। अब हम लोग बात करेंगे अपने बारे में, हमें क्या फायदा है, what if I don't apply and what if I apply. Apply करेंगे तो क्या बेनिफिट है उसको समझ लेते हैं। अगर आप अप्लाई करोगे तो आपको जो इस समय 1464 का स्टॉक प्राइस चल रहा है वो आपको मिलेगा 1257 पे, तो आपको अच्छे खासे डिस्काउंट पे प्राइस मिल रहा है। लेकिन क्या आपको अप्लाई करना चाहिए? भाई हो सकता है कि जब मंडे को मार्केट खुले तो ये स्टॉक एज it is you know सात आठ परसेंट गिर जाए, हो सकता है, जरूरी नहीं है गिरे। अगर गिर जाता है तो भैया अगर ये प्राइस अगर आपको मार्केट में मिल जाता है तो आप Rights Issue क्यों लोगे? तो भाई कंपनी ये इंश्योर करेगी, जहां तक मुझे लगता है, कि वो ये प्राइस ना आने दे, ताकि आप Rights Issue में डेफिनेटली पार्टिसिपेट करो।
अब इसके साथ जुड़ी ही प्रॉब्लम क्या है? अब जुड़ी ही प्रॉब्लम ये है कि जब भी राइट इशू किया जाता है, Rights Issue किए जाते हैं, तो उसमें दो चीज़ें इफेक्ट होती हैं। एक तो भाई कंपनी की कैपिटल, बेसिकली उसकी इक्विटी कैपिटल और मार्केट कैप। अब आपको मालूम होना चाहिए कि भाई मार्केट कैप तो उतनी ही रहेगी, चेंज नहीं होगी। Market cap will just change on the perception of the market. अगर मार्केट बुलिश है तो मार्केट कैप बढ़ जाएगी, वरना फिर डाउन हो जाएगी। तो बेसिकली क्या होता है, इसमें इक्विटी का बेस बढ़ जाता है और इक्विटी डाइल्यूट हो जाती है। तो उससे क्या होता है, उससे ये एक निगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। जब ज़्यादा शेयर बढ़ जाएंगे आपके पास, आपकी कंपनी में पहले 100 शेयर थे, वो ज़्यादा बढ़ गया था, ईपीएस आपका अच्छा चल रहा था, अब क्या होगा, शेयर बढ़ जाएंगे तो ईपीएस एक तरह से थोड़ा सा डाउन हो जाएगा, थोड़ा सा थोड़ा लिक्विडिटी बढ़ने के कारण एक तरह लिक्विडिटी तो बढ़ जाएगी, लेकिन उसका जो बेनिफिट है वो थोड़ा-थोड़ा कम हो जाता है। तो ये उसका एक निगेटिव पॉइंट है जो कि मैंने आपको बताया, diluting effect, it, uh, some kind of diluting effect and hence as a result of fall in the market price in proportion to an increase in the number of share. तो जितने आप शेयर बढ़ाओगे उतना क्या होगा, उतना डाइल्यूट हो जाएगा इक्विटी, उतना ईपीएस डाउन हो जाएगा, क्योंकि शेयर बढ़ जाएंगे। अब शेयर बढ़ जाएंगे तो क्या होगा, उसका थोड़ा सा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। तो ओवरऑल होलिस्टिकली फंडामेंटली तो अच्छा है कंपनी के लिए, डेट कम हो रहा है, कंपनी का पैसा बढ़ रहा है, कंपनी के शेयर होल्डर्स और ज़्यादा शेयर्स ले रहे हैं, लेकिन नेगेटिव इंपैक्ट क्या पड़ता है कि इक्विटी डाइल्यूट हो जाती है और थोड़ा सा थोड़ा इंपैक्ट पड़ता है शेयर होल्डर की वैल्यू पे। तो अब आपके पास दो ऑप्शन बचे। पहली चीज़, या तो आप अप्लाई करो, नहीं बल्कि तीन ऑप्शन बचे, या तो आप अप्लाई करो, या तो आप अप्लाई करो और उसके बाद इसको सेल कर दो, है ना, अप्लाई एंड सेल। और तीसरा ऑप्शन है कि भाई कुछ मत करो, चुपचाप बैठे रहो और इसको लैप्स हो जाने दो। ये तीन कंडीशन बनी। तो पहली चीज़ पे हम लोग आते हैं कि भाई, अ, आपको करना क्या है। अगर आप उसको अप्लाई करना चाहते हैं तो उसका तरीका क्या है, व्हाट इज द मेथड, वो मैं आपको बताऊंगा। अगर आपने अप्लाई कर दिया और उसको सेल करना चाहते हैं, if a shareholder does not want to exercise the right to buy additional shares, he can sell the right as rights are usually, usually tradable. Basically share होते हैं, अगर आपको इनको नहीं रखना है तो आप राइट्स को बेच-, बेसिकली सेल कर सकते हो, ओपन मार्केट में भाई आप उसको सेल कर सकते हो, ठीक है, नंबर वन। अगर आप कुछ भी नहीं करना चाहते हो तो चुपचाप इसको लैप्स हो जाने दो और अपना अगर मार्केट में वो गिरता है तो मार्केट से उठा लेना, क्या ज़बरदस्ती है क्या Rights Issue लेना ही लेना है। तो आपको बात समझ में आ गई है। एज अ रिटेल इन्वेस्टर आपके ऊपर फ्लेक्सिबिलिटी है कि आप चाहें तो लें चाहें तो ना लें। अब आपको, अब आपको मैं अपने देता हूँ, देता हूँ पर्सनलाइज राय कि आपको अप्लाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो भाई आपको अप्लाई करने से पहले ये दिमाग में लगाना है दो चीज़ें कि क्या उसका प्राइस, जो प्राइस जिस प्राइस पे वो इशू किया जा रहा है, क्या वो प्राइस ठीक है। आपको क्या लगता है रिलायंस का 1257 के प्राइस पे आप शेयर खरीदना चाहते हो?
अगर खरीदना चाहते हो तो दे दो, क्योंकि ये आपको फ्री नहीं मिल रहा है, ये कोई bonus issue नहीं है, they are different from bonus issue. ये bonus issue नहीं, इसके लिए आपको पैसा देना पड़ेगा। तो भाई क्योंकि आप आईपीओ के तरीके हो गया, आईपीओ क्या होता है, कोई भी अप्लाई कर सकता है, इसमें क्या है आपको फ्रेश पैसा देना पड़ेगा। तो आपको सोचना है कि 1257 सही प्राइस है, भाई मेरे मानने, क्योंकि मैं रिलायंस में स्टॉक मेरे पास है, मैं तो उसको ना खरीदूंगा। तो आपको क्या करना है, आपको सोचना है, hence one should subscribe to it only if he or she is completely sure of company's performance. आपको लगता है कि ये 1200 का 2500 हो जाएगा तब तो अप्लाई करो, और नहीं तो 2500 मतलब हो सकता है अगले 5 साल में 10 साल में, तब तो ठीक है। अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हो तो फिर इसमें ये मत सोचना इसको लेते ही ये भागने लगेगा। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो ही लो, अगर आप शॉर्ट टर्म का नज़रिया है ऐसे ट्रेडिंग करते हो तो ज़बरदस्ती you know issue में पार्टिसिपेट करने की कोई जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई क्यों? क्योंकि जैसे ही राइट्स का इशू होता है, और हो सकता है कि जब मार्केट खुलेगी मंडे को तो जो इसमें 1464 का प्राइस है, हो सकता है उस दिन मार्केट करेक्ट कर जाए कि भाई हम तो ओपन मार्केट से खरीदेंगे, हम सेल कर रहे हैं, प्रॉफिट बुकिंग हो जाए। तो one must not take up the rights if the price has fallen below the subscription as it may be cheaper to buy the shares in the open market. तो हो सकता है मार्केट में Record Date से पहले ही ये प्राइस आ जाए, तो भाई मैं ओपन मार्केट से ले लूँगा, मुझे राइट्स लेने की ज़रूरत ही क्या है। अब इतना आपको समझ में आ गया। हम लोग लास्ट पार्ट पे चलते हैं कि भाई आपको लेना ही लेना है। आपको अब आपने सोच लिया कि मुझे Rights Issue लेना है, बारह सौ seventy twelve hundred fifty seven is a good price, Reliance का अच्छा प्राइस है और आगे आने वाले समय में ये मल्टी बैगर हो सकता है, जियो अच्छा परफॉर्म करेगा, आपको इसको लेना ही लेना है। तो अगर आपको इसको लेना है तो कैसे अप्लाई करें वो भी समझ लेते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है। अगर आपके पास ज़ेरोधा का अकाउंट है, ज़ेरोधा का अकाउंट नहीं है तो अकाउंट कैसे खोलना है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मैं पर्सनली ज़ेरोधा यूज़ करता हूँ क्योंकि उसका बहुत ज़बरदस्त ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, स्पेशली, स्पेशली उसके जो चार्ट्स हैं, स्पेशली उसके जो इंडिकेटर्स हैं बहुत सॉलिड है। बाकी आपको अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है तो कोई भी पैसा नहीं पड़ता है उसमें अगर आप खरीदारी करते हैं। Delivery charges are zero, stock लेते जाओ लेते जाओ लेते जाओ, कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। इतना ज़बरदस्त है ज़ेरोधा, इसीलिए मैं आपको कहता हूँ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो पक्का ज़ेरोधा होना चाहिए। नाउ कमिंग ऑन टू कैसे अप्लाई करना है। Rights issue share will be available at a discount to the market price, almost like open privilege to the shareholder. ये तो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। अब हम लोग बात करते हैं कैसे अप्लाई करना है। आपको एक एस्बा का फॉर्म होता है, application supported by blocked amount. ये कौन देता है? ये बैंक देता है। आपका जो बैंक है ना, like S B I, like, uh, maybe H D F C bank, उनके पास जाइए, वो एसबा को 100% सपोर्ट करते हैं। उनके पास जाना है, उनसे कहना है सर मेरे को, uh, भाई एस-, एसबा का फॉर्म देना, दे दीजिएगा, और मैं एसबा का फॉर्म के दे दीजिए। बेसिकली आप ऑनलाइन ही इसको अप्लाई कर सकते हैं। Otherwise, uh, if not then you would have to receive a courier of composite application form from RTA, that is registrar and transfer agent. इतना ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली आप जाइए, एसबा का फॉर्म एप्लीकेशन सीधे बैंक से भरिए और उसको अप्लाई करिए। अब आपका क्वेश्चन होगा कि इसको अप्लाई कैसे करना है।
अब जो ऑनलाइन फॉर्म होगा, जो एसबा का फॉर्म होगा, उस एसबा के फॉर्म में ऑलरेडी कई सारी चीज़ें लिखी हुई होंगी। कौन कौन सी चीज़ें लिखी होंगी कि भाई कितने you know rights issue कितना पर क्या रेशियो है और बुक क्लोजर डेट क्या है, काफ़ी सारी डिटेल्स उसमें ऑलरेडी प्री फिल्ड होंगी। अब आपको भरना क्या क्या है, आपको भरना है चेक या फिर डीडी डिटेल अगर आप नॉन एसबा भर रहे हो। उसके बाद आपको डीपीआईडी भरनी होगी, पैन नंबर भरना होगा, डीपी डिटेल्स आपका डीमैट का डिटेल्स भरना होगा और आपके signatures, signatures of both account holders if it is a joint account. अब इसका तरीका क्या है वो भी समझ लेते हैं। इसका पूरा सिंप्लीफाइड तरीके का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाइए उसमें डिस्क्रिप्शन को क्लिक करिए, आपको पूरा प्रोसीजर देख करके आ जाएगा कि भाई किस प्रकार से आपको यह Rights Issue का एसबा का फॉर्म फिल करना होता है। तो दोस्तों ये आप मिस मत करना, link is in the description और उसको मिस मत करिएगा। आप बहुत ही सिंप्लीफाइड तरीका है, कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, किसी को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, किसी का किसी से क्वेश्चन पूछने की ज़रूरत नहीं है। सिंप्लीफाइड डिस्क्रिप्शन में डिटेल पढ़िए, क्लिक करिए, सारी चीज़ समझ में आ जाएंगी। उसके बाद उसको सबमिट कर दीजिए, किसी भी बैंक जो, जो सर्टिफाइड बैंक है उसको जमा कर दीजिए। 15 से 20 दिन के अंदर स्टॉक आपके डीमैट अकाउंट में होगा। जब बुक क्लोजर डेट होती है ना, जब वो फाइनल कर देते हैं, उस फाइनलाइजेशन के बाद में 15 से 20 दिन के अंदर स्टॉक आपके डीमैट अकाउंट में आ जाएगा। तो दोस्तों I hope ये सारी चीज़ आपको समझ में आ गई है। कोई क्वेश्चन क्वेरी रह गई हो तो आप पूछ सकते हैं, अदरवाइज सबसे सिंपल तरीके मैंने आप सारी चीज़ें बता दी हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसको भूलना मत कि कैसे अप्लाई करते हैं। Thank you so much friends for watching and bye bye for now.